हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel agri knowledge 9198 पर। डियर स्टूडेंट्स, यदि आप राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज विश्वविद्यालय अलीगढ़ के किसी भी सब्जेक्ट के, किसी भी स्ट्रीम के, किसी भी सेमेस्टर के विद्यार्थी हैं तो आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर वॉच करना है, पूरा वीडियो देखना है। जैसा कि आप सबको पता था कि छात्रों द्वारा लगातार धरना प्रदर्शन चल रहा था परीक्षा प्रणाली को लेकर, क्योंकि पहले आपके पेपर जो हो रहे थे वो ऑब्जेक्टिव टाइप के थे। विश्वविद्यालय ने अभी रिटर्न के लिए कर दिया था कि आपके जो पेपर होंगे वो लिखित होंगे, इसलिए छात्र धरना प्रदर्शन कर रहे थे। तो उसके बारे में आज फाइनल नोटिस आ चुका है, फाइनल स्टेटमेंट आ चुका है विश्वविद्यालय की तरफ से कि आपके पेपर कैसे होना है। तो आपसे एक अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा देखें, आधी अधूरी जानकारी ना लें, जिससे आपको कोई नुकसान ना हो, आपकी किसी प्रकार की कोई समस्या ना रहे, सारे जो आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। मैं इस वीडियो में पूरी कोशिश करूंगा कि आपको बता दूं कि आपके एग्ज़ाम कैसे होना है, बिल्कुल आप सेटिस्फाई हो जाएंगे कि आपके पेपर होना कैसे। तो आप चैनल पे नए वीडियो पहली बार देख रहे हैं, विश्वविद्यालय से जुड़ी हर एक खबर या किसी भी प्रकार की अपडेट जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हम अपने चैनल पे ऑब्जेक्टिव पेपर अपलोड करा दिए सारे जितने भी हैं, जैसे भी ऑब्जेक्टिव रिटर्न आप उस पर जाके देख सकते हैं। तो चलिए नोटिस पढ़ते हैं। ये नोटिस तीन अक्टूबर 2024 का है। तो आज जो इसके बारे में बैठक हुई, तो बैठक में ये डिसीजन लिया गया कि कुछ जो कमेटी के सदस्य थे उन्होंने कहा जो पेपर है वो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, और कुछ ने कहा नहीं ऑब्जेक्टिव नहीं डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए, ऐसा डिसीजन लिया गया। तो कुछ जो सदस्य थे टीम के, उन्होंने कहा कि अगर हम डिस्क्रिप्टिव पेपर कराते हैं तो हमारे पास लगभग तेरह लाख उत्तर पुस्तिकाएँ आएंगी, जिसके सुरक्षित रखने के लिए कोडिंग तथा मूल्यांकन करने में समस्या होगी, और हमारे पास अभी भवन नहीं है, कहाँ रखेंगे, इस तरह की समस्याएं आ सकती हैं। तो ये सारा कुछ सदस्यों ने अपने ये तर्क दिया है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जो फाइनल रिजल्ट रहा वो कैसे रहा, वो कौन से सब्जेक्ट है जिनके पेपर ऑब्जेक्टिव होना है और कौन से सब्जेक्ट के विद्यार्थी है जिनके पेपर आपके डिस्क्रिप्टिव होना है, जो सारी जानकारी आपको बता दें। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, कुलपति अध्यक्ष, आप लोग देख पा रहे होंगे, साफ साफ दिख रहा होगा आप लोगों को। तो कुलपति अध्यक्ष यहाँ पे परीक्षा समिति द्वारा छात्र हित में निरंतरता बनाए रखने के लिए 2024-25 में विषम सेमेस्टर की, विषम सेमेस्टर यानी आपका एक तीन पाँच सात, ये जो सेमेस्टर है कि स्नातक पाठ्यक्रम की परीक्षाएं बहुविकल्पीय प्रारूप पर होंगी। आप समझ रहे हैं कि जो आपके जैसे आप बीएससी कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं, बीकॉम, कोई भी आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, post graduate sorry graduation, post graduation का बहुविकल्पीय नहीं होना है। ग्रेजुएशन आप करेंगे, मान लीजिए बीए कर रहे हैं, कोई बीएससी कर रहा है, कोई bsc एजी कर रहा है, तो सिर्फ ग्रेजुएशन के जो स्नातक के छात्र हैं तो स्नातक वालों का जो पेपर होगा वो आपका बहुविकल्पीय होगा, यानी ओ एम आर पे होगा, जैसा कि आप अभी तक देते चले आ रहे हैं। परास्नातक पाठ्यक्रम की परीक्षाएं वर्णनात्मक प्रारूप पर आयोजित की जाने का निर्णय किया लिया गया।
यानी जो एमएससी एमए वगैरह के स्टूडेंट हैं उनकी जो पेपर होगी वो आपकी वर्णनात्मक यानी लिखित वाली रिटर्न परीक्षाएं होंगी और जो बीएससी वगैरह उनके बहुविकल्पीय परीक्षाएं होंगी। तो ये आपका ये फाइनल नोटिस है, विश्वविद्यालय की तरफ से फाइनल कर दिया गया है। अजय कृष्ण यादव हैं जो इस समय क्या कुल सचिव हैं, राजा महेंद्र प्रताप विश्वविद्यालय हैं। तो ये उनकी तरफ से ऑफिशियल नोटिस आ चुका है कि जो आपकी परीक्षा या आप जो होंगी परीक्षाएं, जो परीक्षाएं आपकी होनी है विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं, स्नातक स्नातक आप समझ रहे हैं बीए बीएससी बीकॉम वगैरह, तो स्नातक की परीक्षाएं आपकी बहुविकल्पीय होना है, परास्नातक की आपकी ऑब्जेक्ट वो लिखित परीक्षाएं होनी है। तो यदि आप ये समझ गए होंगे I hope. अगर आप फिर भी आपको कोई डाउट है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें comment बॉक्स में comment करें, जैसे ही हमें टाइम मिलेगा हम आपको रिप्लाई करेंगे। bsc Agriculture के ऑल सब्जेक्ट के हमने ऑब्जेक्टिव पेपर अपने चैनल पे अपलोड करा दिए, पिछले दो से तीन साल के पेपर अपलोड हैं, आप लोग वहां पे जाइए, सारे वीडियोज़ देखिए, आपको निश्चित ही उनसे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.